Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हमारे सामने खड़ी है Royal Enfield Hunter three sixty, जो कि इंडियन मार्केट में रिसेंटली लॉन्च की है रॉयल एनफील्ड ने। तो आज इसके बारे में हम डिटेल में जानने वाले हैं, क्या क्या फीचर्स अवेलेबल हैं और क्या कॉस्ट की पड़ती है। उससे पहले देख लेते हैं इसकी की। तो की कुछ इस तरीके देखने को मिलेगी, दो फिजिकल की मिलती हैं इसके अंदर और रॉयल एनफील्ड का लोगो मिलेगा जैसे सभी बाइक्स में मिलता है। फ्रंट से बात करें तो फ्रंट से कुछ इस तरीके देखने को मिलती है। आगे से इसका फेस सेम आपको रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिलेंगी, बट आपको अंदर इसके रॉयल एनफील्ड का लोगो मिलेगा। नीचे नंबर प्लेट लगाने की जगह है, यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स मिलेंगे, जो कि सारी इसमें जितने भी चीज़ें हैं लाइट के वो सारे हेलोजन है, बस एक पीछे की रिफ्लेक्टर जो है लाइट मिलेगी। इधर से देखें तो सबसे पहले आपको यहाँ दिखाई देंगे इसके डिस्क ब्रेक, दोनों आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं। इसके वेरिएंट की बात कर लें तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने के मिलेंगे, रेट्रो और मेट्रो। मेट्रो इसका टॉप एंड मॉडल है, रेट्रो में आपको दो ही डिफरेंस देखने के लिए मिलेंगे, आपको पीछे डिस्क ब्रेक नहीं मिलेंगे और जो अलॉय व्हील्स है उसमें स्टील व्हील्स आते हैं। उसका अगर कंपैरिजन वीडियो देखना है तो वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं उसके लिए भी बनाऊंगा उसको। इसके सबसे पहले बात करते हैं टायर साइज़ की। तो ये इस तरीके का टायर साइज़ है, एक सौ दस सत्तर सत्तर आर सत्रह। पीछे के टायर साइज़ की बात करें तो वो मिलेगा आपको एक सौ चालीस सत्तर सत्रह। अलॉय व्हील्स का साइज सेम है, बस इनकी विड्थ का अंतर है दोनों जगह। ये इसका आप ब्लैक कलर देख रहे हैं, इसमें टोटल कलर्स देखने हो तो वो डिस्क्रिप्शन में विजिट कर लीजिए। टैंक पे रॉयल एनफील्ड की बैजिंग मिलेगी और यहाँ मिलेगा आपको थ्री फोर्टी नाइन सी सी का लिक्विड कूल्ड इंजन, जो कि सभी इसकी बाइक सेगमेंट में सेम आता है रॉयल एनफील्ड की। और यहाँ पे आपको रॉयल एनफील्ड की बैजिंग मिलेगी, Hunter three fifty. Royal Enfield की बैजिंग आपको इसके फुटरेस्ट पे भी देखने के लिए मिलेगी इस तरीके से। पीछे से देखें तो पीछे से कुछ इस तरीके का लुक है। यहाँ पे आपको इसकी बैक लाइट मिलेगी, दोनों इंडिकेटर्स हैं और यहाँ आप इसका नंबर प्लेट लगाएंगे, रिफ्लेक्टर भी दिया गया है। इस साइड से देखें तो इस साइड से कुछ इस तरीके से दिखती है। सिंगल सीट है, सेम आपको यहाँ भी हंटर की बैजिंग मिलेगी। यहाँ मिलेंगे आपको इसके गियर, टोटल फाइव गियर्स मिलेंगे जैसे सभी बाइक्स में मिलते हैं, एक नीचे चार ऊपर। और ऐसा दिखता है इंजन। इसकी पावर की बात करें तो बीस बी एच पी की पावर है और सत्ताईस एन एम का टॉर्क मिलेगा इस इंजन से, जो कि सेम है, बस ट्यूनिंग वगैरह का थोड़ा सा फर्क है इसके अंदर। एक बार इसके इग्निशन को लगाते हैं, इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा इसके अंदर। इस हैंडल को करते सीधे, यहाँ मिलेंगे आपको इसके मिरर्स, यहाँ आप इसका सेल्फ वगैरह देख सकते हैं। मिलेंगे आपको हज़ार लाइट का स्विच इसका, इसको ऑन करने के बाद इस तरीके से इसकी लाइट जलने लग जाती है। एक बार पीछे से भी चेकआउट करते हैं। सो, पीछे से कुछ इस तरीके की लाइट है, खाली इसमें यही आपको एल ई डी मिलता है। और यहाँ मिलेंगी आपको नंबर प्लेट के लिए लाइट। और यहाँ क्लच का लीवर है, ये आगे का ब्रेक है। और नीचे यहाँ देखें तो यहाँ मिलेंगे आपको पास, जैसे मीटियोर में मिलता है सेम उसी तरीके का है। बार मैं आपको चेकआउट कराता हूँ। सो जो इसकी लाइट है वो जब भी ऑन होंगी, जब बाइक ऑन होगी। और यहाँ मिलेगा आपको हॉर्न, हॉर्न सुना देता हूँ एक बार।
एक ही सिंगल हॉर्न मिलेगा वो जो कि यहाँ पे प्लेस किया गया है इसके अंदर। इसके टैंक कैपेसिटी की बात करें तो तेरह लीटर का फ्यूल टैंक है इसके अंदर, और ऑलमोस्ट जो कंपनी क्लेम कर रही है इसका माइलेज थर्टी फाइव से thirty six K M P L का मिल जाएगा। सिटी में कितना मिलता है वो तो आगे चल के देखेंगे। सारी वार्निंग लाइट्स हैं इसके अंदर, वन सिक्सटी तक की मार्किंग है। अंदर देखते हैं, आउट टाइम भी दिखाती है, gear position, trip A, kilometres तो टॉगल करके देखते हैं एक बार। ट्रिप ए, ट्रिप बी, दो ट्रिप का ऑप्शंस है, ओडोमीटर, एक एसेसरीज भी आती है जो कि आप साइड में लगवा सकते हैं जिसमें आपको मैप वगैरह देखने के लिए मिलेगा। और एक बार फ्यूल टैंक को ओपन करके देखते हैं। सो ये कैप इसमें लगा ही रह जाता है और यहाँ से फिल करेंगे इसमें पेट्रोल। और अभी नीचे चलें तो नीचे आपको साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों देखने के लिए मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको चेन स्पॉकेट, यहाँ मिलेंगे डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स। मडगार्ड की बात करें तो इसमें आपको ब्लैक कलर का मडगार्ड देखने के मिलेगा जो कि प्लास्टिक मटेरियल में है। आगे का भी मडगार्ड आपको प्लास्टिक मटेरियल में मिलेगा, जैसे बाकी रॉयल एनफील्ड में आपको लोहे का देखने के लिए मिलता है। और यहाँ मिलेगा आपको एग्जॉस्ट। एग्जॉस्ट नोट एक बार चेकआउट करते हैं। अब सुनते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट एक बार। सो, इस तरीके का एग्जॉस्ट नोट मिलेगा इसके अंदर। इसको कर देते हैं एक बार क्लोज। एक बार हेडलाइट और देखते हैं इसकी एक बार ऑन करने के बाद। सो, हेडलाइट की विजिबिलिटी कुछ इस तरीके की है। डिपर आप इस तरीके से देंगे और हाई बीम लो बीम आप इससे चेंज करेंगे इसकी। सो, ओवरऑल ये सारा पैकेज देखने के लिए मिलता है। इसकी अगर ऑन रोड और एक्स शोरूम प्राइस देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन जरूर विजिट कीजिए। बाइक को कर देते क्लोज। एक चीज़ और, अब चाबी से आपका जो साइड कवर है ये भी ओपन होने लग जाता है। इसको एक बार देखते हैं इसके अंदर क्या है। जहाँ तक है इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स होंगे इसके अंदर। सो, अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो इस तरीके से खुल भी जाएगा। एक सेकेंड, एक हाथ से थोड़ा निकालने में प्रॉब्लम हो रही है। सो, यहाँ पे पूरी सर्किटरी देखने के लिए मिलेगी, फ्यूज़ वगैरह सारी चीज़। कवर देख सकते हैं, इसको बंद कर देते हैं। क्लोज़ करने के लिए आपको दोनों हाथ यूज़ करने पड़ेंगे, ऐसा नहीं कि एक हाथ से क्लोज़ हो जाएगा ये। तो ये सारी चीज़ें थी इसके अंदर। रॉयल एनफील्ड का लोगो सीट पे भी मिलेगा इस पर। अगर एसेसरीज़ वगैरह भी देखनी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं आपको इसकी लिस्ट प्रोवाइड करूँगा। सो, कैसी लगी बाइक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना ऐसी नई नई और वीडियोस देखने के लिए।